बहराईज जिलके लोधन पुर्वा यादवपुर इस गाउं में हम यहाँ पर मौझूद हैं और यहाँ एक बार फिर आधी रात बीच चुकी है भेड़िये ने हमला किया है और परीजन रोते नजर आ रहे हैं आपका बेटा था जिस पर हमला किया हमत की जिए थोड़ा सा क्योंकि वह अस्पताल में इस समय अब करूंगा तब्यट ठीक है तबिएट ठीक है कि अभी असपताल से बताय हूंगे तब्यट ठीक है जो अगाउं के लोग बता रहे हैं कि तब्यट ठीक है अभी अपका बच्चा घung के कुछ और लो तो आप उसकी बहन है क्या नाम भाई का आपके जिस पर हमला किया और आपका नाम हमारा नाम है लूसा लूसा तो कहां पर सो रहा था तो हम लग दिया सो ना रहा था हम लोग दादी का बुलावेरन खाना करती तब फिर हम नल पे पानी भड़े लगें तो वह रखो दौर के गवास से रहार से गया फिर रखो भाईया का आप हमला कर दी साम लोटां पानी भरें फिर लोटा पे के पर जी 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 आप घर पर ही थे हम लोगे घर मारा करें तो तो घर के भाई दात्रार रोज अर्या दाज का नहीं गाउं के वह दो कह रहे हैं कि तबिये तभी उसके ठीक है तबिये तूसकी ठीक है अच्छा याशा करें चंब जो रहा है इसका इलाज हो रहा है थोड़ा यह कशी आतारि का जो गड़े ली वह तकिस रही हुं कर दो देखिए बच्चा हमारे दादा है क्या नाम है मत्तिका जी का मैक पुलाल जी देखो आपके बेटी की तवियर ठीक है ये देखो सामने से ही बात हो रही है अस्पताल में है और वो पूरी बात करके बता भी रहा है कि अभी मैं ठीक हूं मेरी तवियर ठीक है अधियर अधियर जी आधियर खड़ें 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 और फाल चाहिए अधियर अधियर वाइन हो तुम देखते ना यहां उट्स बात कर रहा है ना बतावि रहा है देखेंगे बतारा को ना कि अधिए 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 नाम बता रहा है अधिए अधिए संगम लाल की यह तस्वीर है और उनके पिता इस वक्त जिस तरह से वह आहत है और हमी मैसूस कर सकते हैं कि एक के बाद एक जिस तरह से हमले हो रहा है यहां पर उसकी वजह से यह अब पुरे गाओं में इस तरीके से तकलीफ और दुख की लहर भी है गाओं की कही लोग और यह ने वो ठीक है आप भी इस इसी कहाओं के ही हैं अच्छा क्या यह कितने बज क्या नाम आपका रामदास क्या हुआ वो घर के अंदर था तब हम नए घर के अंदर ने रहा गेट पे तर साहिब अच्छा तो यह इस तरीके से खाट भी लगी हुई है बाहर सो रहे थे कुछ लोग अच्छा अच्छा इस दर्वाजे से वो बाहर निकला जैसे ही तो दर्वाजे के बाहरी कॉर्णर में जहां मवेशी बांधे जाते हैं इस तरफ कहीं छुपा हुआ वो भेडिया बैठा हुआ था और यहीं से आकर के तुरंत उसने हमला किया है कुछ पैर की निशान भी हम यहां देख सकते हैं और यह एक दलदल का इलाका है और पीछे यहां पर यह घनी जाडिया भी दिखाई दे रही है साफ तोर पर और माना जा रहा है कि संभावते भेडिये यहीं पर छुप करके बैठी हुए थे और उनमें से एक भेडिया जो ह है वो आकर यहां हमला करता दिखाई दिया है परिवार के कुछ लोग यहां पर अभी भी मौजूद है और यहीं पर उसने हमला किया है पिर जब बच्चा है वो यहां से घायल होकर अंदर गया है और भेडिया भी साथ में अंदर आ गया अच्छा ठीक है और यह घर के तमा लोग मौजूद हैं और जैसे ही वो दर्वाजे से बाहर निकला है उसके बाद उस पर यह हमला किया गया है ठीक है यह लड़का जब घायल हुआ था उसके बाद वो एक बार फिर घर के भीतर दाखिल हुआ है यह घर के लोग है यहां पर लेकिन खास बात यह दादी है दाद हाँ लाज इननलंग क्या हुआ हां क्या हुआ बताओ जब जरी कवर लेके गया उठाले यह ताब कौन ले गया उठाके गया वाए वह वह पर रहात है वहाइवे देके गवाए पर उनका मादारों सबजे लेट कर यह एक बड़ी दिक्कत भी आप उनकी बहन है भाई का ना संगम लाल तो क्या हुआ कैसे आप बताएंगी ज़रा कैसे उसने हमला किया सब्सक्राइब करते हैं तो बाहर से हम दोनों भई आये हम नल पर रुगें फिर आए कि जिसे यहां पर पहुंचा है तो नीचे गिर गवा तो हम उका रोके लगें फिर उके बाद में है तब खोब चिला लग जब उक उपासी चड़ गवा तो खोब चिला लग कि हमको बचा ना मतलब रहो तो हम देखें तो हम कहनी तो कुट्त ना लाग ती तो जानवर तरीके से तब फिर हम चिला लग इनकी सब लोग दोरो भया मतलब चोटाएगा ज्याद मतलब भया ना वची दोरो अम्मा देखो का हुई गो तो अम्मा अंदर से आएगी तब फिर सब को कड़े कर रहा थे तों प्रकर ना तो जिसी दरवाजेसी कदम बाह रखा है आपके भाईने है वैसे ही इसके दिए सफिसे इसके पास इपके रहा है जया रहा है यहां यहींका दरा के बैठार है यहां यही तो नलो पना जाएक पैसे मतलब उसोचिस किला पानी लोटा भली तो दादी का बुला ले चलतो खाना खाले हम के भाईया तुम पानी भल्य हम दादी घुराई दी तो हम जैसे वह गया तैसे चिला ने तैसे हम मुआ से दौर की आये हैं और फिर उका देखा है भागते उधर इधर का उपा चले भी देखा है आपके भाई को भेडिया नीची गिरा दिया था इसी दौरा जब यहां पर ही यहीं पागिड़ गया तो वह कुछ कोशिश कर रहा था कि बेडिये को दूर भगा पाए आहां मतलब वह कोसित कर रहा थे तो उके लाज जैसे लागा बाव के दौर के नटिया जीशे पकाल लिए बासुकर मतलब नटि पकाल लिए तो तो लिए हम कहें मतलब दर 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 तो आप नजदीक से थी आपने देखा वह भी देखा उका फिर हम पकरें फिर रखो उजब भाग तो हम भाईया को उठान फिर चिला लगन खुब जोर सी तब ब जिसे जानवर के तरीके से लगा जिसे लगा थे कि भेळिया होएं का जिसलिए चार का में का करा रखो का दोसर पता है तो इस चाली की बाकी कि लोग समझ सकें कि इस तरह का इस बच कर रहा है तो तो अतना सी रहा तो आप इसके नज़्दीक आ गई थी जब हमला कर रहा तो हम जिसे वहां थे इत्थ हमरा तीरिया फिर हम जैसे मतलब सोचन की लाई यही पिड़हिवा मतलब डंडा रखा है तो हम सोचन उठाई तो मतलब थुनिवा जिसे हमनी कार्व शुरुआत करें तो हम सोचन की कुट कि यह उसी जगे पर हैं और बहन खुद चश्मदीत जो बता रही है कि कोई दूसरा और जानवर नहीं है क्योंकि हमने उन से पूछा भी है कि क्या कहीं कोई दूसरा प्राणी तो नहीं है कि वो फर्क जानती है सियार कैसा होता है और भेडिया कैसा है उन्होंने बोली है कि ये भेडिया ही था इसी दर्वाजे पर एक बड़ा हमला उसने किया गाउं की भी और कई लोग है यहाँ पर और अभी एक कुछ आतिश बाजी के जरीए भी वो धमाका करने की कोशिश कर रह है दिद्धा सबकों देखा थे बिल्कुल तो यह यह पिता है उनके और आप भी घर में थे उस समय अच्छा बाहर थे वाए अप बता कि बात पर लो उन्हों ने बताया उन्होंने बताया और अस्पताल में है उसकी अभी तबिये ठीक है आपको पता चला होगा अब याका बात है बड़ी तकलीफ है और इस तरह से भीडियों का हमला लगातार बढ़ता चला जा रहा है शासन प्रशासन का कहना है कि जल्द उसे पकड़ा जाएगा या फिर नहीं हुआ तो मारने के भी आदेश दिये गए हैं लेकिन तब तक पता नहीं इस तरह से कितने लोगों के आसू अभी और चलकते दिखाई देंगे और इसी से बचने की ज़रुत है अपने वीडियो जनलिस साथी विकास ठाकूर के साथ मैं प्रशांत चुरहे न्यूज एट इन इंडिया बहराईच